Hello, good morning to all class ninth. जो बच्चे हिंदी पढ़ते हैं, आज हम उनको एक नई कविता पढ़ाने जा रहे हैं, कविता बारह, प्राकृतिक सौंदर्य। और इस कविता को पढ़ने से पहले कविता के जो रचनाकार हैं उसके जीवन परिचय के बारे में थोड़ा सा हम जान लेते हैं। प्राकृतिक सौंदर्य कविता किसने लिखी, उस कवि के बारे में। तो यहाँ आ जाइए, देखिए यहाँ पर है क्लास नाइन्थ कविता बारह प्राकृतिक सौंदर्य। कविता के रचनाकार हैं, कविता को लिखने वाले कवि का नाम है राम नरेश त्रिपाठी। तो इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। कवि परिचय। राम नरेश त्रिपाठी का जन्म 4 मार्च अठारह ईस्वी को कोइरीपुर, जौनपुर, उत्तर प्रदेश में हुआ था। त्रिपाठी जी पूर्व छायावाद युग के एक महाकवि थे। त्रिपाठी जी मननशील विद्वान तथा परिश्रमी कवि थे। इनकी रचनाओं में नवीन आदर्श और नवयुग का संकेत मिलता है। प्रकृति वर्णन के क्षेत्र में त्रिपाठी जी का अत्यंत योगदान उल्लेखनीय रहा है। इनकी भाषा खड़ी बोली के रूप में विकसित हुई है। इनकी भाषा में माधुर्य और ओज की एक नई झलक भी देखने को मिलती है। पथिक, मिलन और स्वप्न, मानसी, कविता कौमुदी, ग्राम्य गीत आदि इनकी प्रमुख रचनाएँ हैं। सन उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में इनका स्वर्गवास हो गया। तो ये था प्राकृतिक सौंदर्य कविता के रचनाकार का कवि परिचय, राम नरेश त्रिपाठी जी का कवि परिचय। तो यहाँ पर है आपको, ये मैंने आपको पढ़ा दिया। अब आ जाओ इस कविता के बारे में। यहाँ पर है कि कविता कैसे लिखी और क्या है। <clears throat> देखो यहाँ लिखा है, कविता बारह प्राकृतिक सौंदर्य, भाग एक। प्रस्तुत कविता में कवि ने आकाश पर तैरते हुए बादलों और धरती से आकाश को मिलाते हुए इंद्रधनुष का वर्णन किया है। इंद्रधनुष तो आप समझ ही गए होंगे, रेनबो जिसे कहते हैं, जिसमें सात रंग प्राकृतिक रूप से बन जाते हैं। नदी से ऐसे होते हुए गोल रूप में, गोल आकृति के तरह वो आकाश की तरफ जाते हुए नजर आते हैं। कवि के अनुसार नावें या पुल बनाने पर मनुष्य अभिमान करता है। बड़ी बड़ी नावें बना दी, पुल बना दिए, बड़े जहाज बना दिए, बड़ी बिल्डिंगें, इमारतें और विभिन्न प्रकार की चीजों को बनाने पर मनुष्य बहुत बड़ा घमंड करता है, अभिमान करता है अपने ऊपर। जबकि इंद्रधनुष के निर्माण की तुलना में ये कुछ भी नहीं है, क्योंकि इंद्रधनुष एक प्राकृतिक रूप से बनने वाला आकृति है। तो इससे आपको क्या सीख मिलती है, आगे आपको मालूम होगा। तो ये है कविता बारह, प्राकृतिक सौंदर्य, और कविता कुछ इस प्रकार से है। इधर देखिए, नावें और जहाज़ नदी नद सागर जल पर तरते हैं। नावें और जहाज़ नदी नद सागर जल पर तरते हैं, तरते माने तैरते हैं। पर नभ पर इनसे भी सुंदर जलधर निकर विचरते हैं। इंद्रधनुष जो स्वर्ग सेतु सा वृक्षों के शिखरों पर है, जो धरती से नभ तक रचता अद्भुत मार्ग मनोहर है। मनमाने निर्मित नदियों के पुल से वो अति सुंदर है। निज कृति का अभिमान व्यर्थ ही करता अविवेकी नर है। बेकार की चीज़ों पर व्यर्थ करने वाला अभिमान करने का जो काम है वो मनुष्य ही करता है। तो यहाँ पर है ये देखो, एक बार फिर पढ़ाते हैं आपको। नावें और जहाज़ नदी नद सागर जल पर तरते हैं, पर नभ पर इनसे भी सुंदर जलधर निकर विचरते हैं। इंद्रधनुष जो स्वर्ग सेतु सा वृक्षों के शिखरों पर है, जो धरती से नभ तक रचता अद्भुत मार्ग मनोहर है। मनमाने निर्मित नदियों के पुल से वो अति सुंदर है, निज कृति का अभिमान व्यर्थ ही करता अविवेकी नर है। तो यह है कविता को कुछ इस प्रकार से राम नरेश त्रिपाठी जी ने इसकी रचना की है। तो अब इसका अर्थ जो है वो यहाँ है। इधर देखिए, कविता बारह, प्राकृतिक सौंदर्य, कविता का अर्थ कुछ इस प्रकार से राम नरेश त्रिपाठी जी ने हमारे सामने प्रस्तुत किया है। प्रस्तुत कविता में कवि ने, यानी कि त्रिपाठी जी ने, आकाश पर तैरते हुए बादलों और धरती से आकाश को मिलाते हुए इंद्रधनुष का वर्णन बहुत ही सुंदर तरीके से किया है। कवि ये कहता है कि नाव और जहाज़ एक समान है, क्योंकि नदियों पर नावें तैरती रहती है और हवा में उड़ते हुए जहाज़ दोनों ही एक कार्य करते हैं। ये दोनों बड़े ही पैमाने पर अपना अपना कार्य सुचारू रूप से करते रहते हैं। इंद्रधनुष जो कि सात रंगों से मिलकर प्राकृतिक रूप से बना हुआ है, वो इन पर एक पुल सा काम करता है और यही इंद्रधनुष एक सुंदर सा रास्ता है आकाश में जाने का। साथ ही साथ इनसे दृश्य और भी मनोरम बन जाता है देखने के लिए। इन नदियों से भी बहुत ही सुंदर व इंद्रधनुष है। कवि कहता है, इन नदियों से भी सुंदर जो है वो ये इंद्रधनुष है, जो कि आकाश तक वो एक सुंदर सी आकृति बनाता है। यानी आसमान तक आपने देखा होगा, मिसाल के लिए, उदाहरण के लिए, अगर आपको अपने टेरेस पर जाना है या छत पर जाना है तो उसके लिए आपको या किसी रस्सी का सहारा लेना होगा या कोई लकड़ी का या आसान तरीका अगर हम कहें, कोई एक सीढ़ी का आप एक सहारा लेते हैं, सहायता लेते हैं तो उस सीढ़ी या उस किसी लकड़ी के ऊंचाई से आप उस पर चढ़ कर आप अपने छत तक, अपने मकान के शिखर तक पहुँच जाते हैं सीढ़ी वगैरह से। तो इसी तरह से ये इंद्रधनुष भी एक सुंदर आकृति है और इस पर कवि ने आकाश में जाने का एक बहुत ही सुंदर रास्ता दिखाया है। कहने का मतलब ये हुआ कि ये एक प्राकृतिक चीज है जो प्रकृति के इन सुंदर वातावरण में देखने के लिए मनुष्य का मन बहुत ही मनोहर और बहुत ही सुंदर दिखाई देने लगता है, जिससे मनुष्य उसको देखता ही रहता है। इससे भी सुंदर है इंद्रधनुष, जो कि आकाश तक एक बहुत ही सुंदर सी आकृति बनाता है। मनुष्य ही व्यर्थ में अभिमान करता है कि वो बहुत ही बलशाली है, बहुत ही निर्माण करने वाला है। उसने ये जहाज, ये नदियाँ, ये इमारतें, ये आकाश में उड़ने वाले विभिन्न प्रकार के विद्युत से चलने वाले जो चीज़ें हैं, उनका निर्माण किया है। तो वो इन चीज़ों को बनाकर, इन चीज़ों को बनाने में दूसरों के सामने सामने समाज में एक अलग ही ढंग से अपने को प्रस्तुत करता है और वो बहुत ही अभिमानी बन जाता है। बल्कि इसके इसके ठीक उल्टा अगर हम देखें, इसके बिल्कुल अपोजिट देखें तो इसके सामने जो है इंद्रधनुष के सामने ये सब कुछ बेकार दिखाई देता है। तो मनुष्य अभिमान करता है इन चीजों पर, परंतु प्राकृतिक रूप से बनने वाले, निर्माण होने वाले इंद्रधनुष की तुलना में ये कुछ भी नहीं है। तो यहाँ तक था, ये बहुत ही छोटा, बहुत ही छोटी कविता है। तो इसको हमने यहाँ पर लिखा है, इसका कवि कवि परिचय आपको बता दिया रामनरेश त्रिपाठी जी का, और इस कविता को भी पढ़ा दिया। तो और कविता जो है प्राकृतिक सौंदर्य, इसका अर्थ जो है हमने आपको यहाँ भी बता दिया। तो आप इसको पढ़ते रहिए, समझते रहिए, इंशाल्लाह आपको अच्छी तरह समझ में आएगा। और अगर समझ में नहीं आया तो आप हमें से कई बार पूछ भी सकते हो। इंशाल्लाह जब आपका एग्ज़ाम होगा या एग्ज़ाम से पहले भी जो भी कार्य अच्छी तरह से होगा आप उनको करते रहिए। और जब भी आपका एग्ज़ाम होगा आपको डेट शीट वगैरह दी दी जाएगी, तो आपको और अच्छी तरह से इनके प्रश्न उत्तर समझाते जाएँगे। धन्यवाद।